हर हर महादेव। दोस्तों, गुरु पूर्णिमा, जिसे व्यास पूर्णिमा भी कहा जाता है, यह साल की सबसे पुण्यकारी और खास दिनों में से एक है। आज हम आपको बताएंगे कि गुरु पूर्णिमा कब है, क्या रहेगी गुरु पूर्णिमा की पूजा विधि और शुभ मुहूर्त, सत्यनारायण पूजा कब और कैसे करें और क्या खास उपाय करके आप गुरु पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, लेकिन उससे पहले हे भोलेनाथ, जो भी दर्शक इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय भगवान शिव पार्वती लिखे, उन पर भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद हमेशा बना रहे। उनके घर में धन की कभी कोई कमी न रहे, उनका घर हमेशा खुशियों से भरा रहे। दोस्तों, गुरु पूर्णिमा का दिन भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की पूजा के लिए खास तौर पर समर्पित है। इस दिन भगवान श्री जगन्नाथ पृथ्वी पर जगन्नाथपुरी में प्रकट हुए थे, इसलिए इस दिन को भगवान जगन्नाथ के जन्मदिन के रूप में भी मनाया जाता है। इस दिन भगवान जगन्नाथ को बहुत सारे पानी के घड़ों से स्नान कराया जाता है, इसलिए इस दिन को स्नान पूर्णिमा भी कहते हैं। इस दिन का व्रत रखने से सुख शांति का वरदान मिलता है। इसके साथ ही घर में धन की देवी महालक्ष्मी का वास रहता है। इस बार गुरु पूर्णिमा 21 जुलाई को मनाया जाएगा। पूर्णिमा का स्नान दान 21 जुलाई को ही किया जाएगा। हालांकि गुरु पूर्णिमा का व्रत इस बार 21 जुलाई 2024 को रखा जाएगा, क्योंकि हिंदू पंचांग के अनुसार आषाढ़ माह की पूर्णिमा तिथि रविवार 20 जुलाई 2024 को शाम पांच बजकर उनसठ मिनट पर शुरू होगी। वहीं ये तिथि अगले दिन यानी सोमवार 21 जुलाई 2024 को दोपहर तीन बजकर छियालीस मिनट पर खत्म होगी। अतः पंचांग को देखते हुए इस साल गुरु पूर्णिमा 21 जुलाई 2024 सोमवार के दिन ही मनाई जाएगी और इस दिन स्नान दान किया जाएगा। पर गुरु पूर्णिमा का व्रत और सत्यनारायण पूजा 21 जुलाई को ही की जाएगी, क्योंकि उसी दिन पूर्णिमा तिथि में चंद्रमा का उदय होगा। ऐसे में पूर्णिमा व्रत रखकर चंद्रमा की पूजा 21 जुलाई की रात को ही होगी। अब जानिए पूर्णिमा के दिन पड़ने वाले पूजा और स्नान दान के सभी शुभ मुहूर्त। गुरु पूर्णिमा 21 जुलाई 2024 दिन सोमवार को सूर्योदय सुबह पांच बजकर सात मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम छह बजकर छत्तीस मिनट पर होगा। इस दिन ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर चौदह मिनट से चार बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। इस दिन अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजे से बारह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। अमृतकाल सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट से नौ बजकर दो मिनट तक रहेगा। इसी अमृतकाल में आप सत्यनारायण भगवान की पूजा कर सकते हैं। गुरु पूर्णिमा पर सोमवार 21 जुलाई 2024 को चंद्रमा के उदय होने का समय शाम छह बजकर सत्रह मिनट पर है।
और इसी समय चंद्र देवता की पूजा की जाएगी। अब जानिए गुरु पूर्णिमा पर सोमवार 21 जुलाई 2024 को किए जाने वाली पूजा और स्नान दान के शुभ मुहूर्त। 21 जुलाई 2024 को सूर्योदय सुबह पांच बजकर सात मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम छह बजकर छत्तीस मिनट पर होगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर चौदह मिनट से चार बजकर पचपन मिनट तक रहेगा और अमृत काल सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट से नौ बजकर दो मिनट तक रहेगा। इस ब्रह्म मुहूर्त और अमृत काल के समय में ही आप स्नान दान कर सकते हैं। शुक्ल योग शाम चार बजकर दो मिनट तक और बाद में ब्रह्म योग रहेगा। इस दिन राहु काल सुबह नौ बजकर दो मिनट तक रहेगा। अब जानिए गुरु पूर्णिमा की व्रत और पूजा विधि और पूर्णिमा पर मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के अत्यंत उपाय। गुरु पूर्णिमा के दिन व्रत रखकर चंद्रमा की पूजा करने से कुंडली का चंद्र दोष दूर होता है और जीवन में सुख समृद्धि आती है। इस दिन सत्यनारायण भगवान की कथा का आयोजन करने से परिवार में सुख शांति आती है और पूर्णिमा के दिन दान करने से चंद्रमा का शुभ प्रभाव होता है। इस दिन पीपल के पेड़ की पूजा करने से व्यक्ति को कई तरह के लाभ प्राप्त होते हैं। इस दिन सुबह स्नान के बाद पीपल के पेड़ को जल अर्पित करें। मान्यता है कि ऐसा करने से जीवन में आर्थिक समस्याओं का निवारण होता है। इस दौरान पेड़ के नीचे दीपक जलाएं और आरती करें। इससे भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। इस दिन गंगा में या गंगा जैसे नदी में स्नान करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस दिन चंद्रमा से जुड़ी चीजों का दान करने से कई तरह के लाभ प्राप्त होते हैं। दोस्तों, आप सफेद वस्त्र, शक्कर, चावल, दही या फिर चांदी का दान कर सकते हैं। माना जाता है कि इससे कुंडली में चंद्रमा की स्थिति मजबूत होती है और जीवन में धन समृद्धि आने लगती है। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा निकलने के बाद बर्तन में दूध भरकर उसमें चीनी और कच्चे चावल मिलाकर चंद्रमा को अर्घ देना चाहिए और इस दौरान चंद्रमा मंत्र का जाप करना चाहिए। इससे आर्थिक परेशानियां दूर होंगी और आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। गुरु पूर्णिमा के दिन 11 कौड़ियों को लाल कपड़े में लपेटकर मंदिर में लक्ष्मी जी के चरणों में रख दें। इसके बाद महालक्ष्मी की पूजा करें और चौकी पर हल्दी या केसर से तिलक करें। थोड़ी देर बाद इसे हटाकर कपड़ों के साथ ही तिजोरी में रख दें। इससे धन की देवी मां लक्ष्मी घर में रुकने लगती है। धन पाने के नए साधन खुलते हैं। यदि आपके मन में कोई अधूरी इच्छा है तो आपको गुरु पूर्णिमा के दिन चंद्रमा देव की पूजा करनी चाहिए और दूध में शहद और चंदन मिलाकर चंद्रमा देव को अर्घ्य देना चाहिए। इससे आपकी खास मनोकामना पूरी होगी। ऐसी और जरूरी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट में जरूर लिखे जय भोलेनाथ, जय शिव शंभू। साथ ही देवों के देव हर हर महादेव सदैव आप पर अपनी कृपा बनाए रखे। मैं उम्मीद करता हूं ये जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, वीडियो को लाइक करें। प्रिय मित्रों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय भोलेनाथ।